सिक्स मेजर रिग्रेक्ट्स ओफ स्कूल लाइफ रिग्रेक्ट, पशेमानी, पश्टावा, अफसोस, बड़ी बेबसी वाला इसास होता है स्पेशली तब जब किसी बात का तालुक गुजरे हुए वक्त से हो पास्ट से हो, कभी रिग्रेक्ट ये सोच कि होता है कि काश, उस वक्त मैं ये काम कर लेता, क्यों नहीं किया और काश, उस वक्त मैं ये काम ना करता बात जो भी रही हो, क्योंकि वो पास्ट में थी, उसे बदला तो जा नहीं सकता फिर उसके बारे में इतना सोच के उदास की होना मगर हाँ, अगर आप कॉलेज, युनिवस्टी या स्कूल में हो स्कूल में भी बड़ी क्लासिस में क्योंके छोटी क्लासिस के बचों को इन चीजों से कोई खास फरक नहीं पड़ता और अगर आप बहुत छोटे हो और गलती से ये सुन रहे हो तो भाईया आप बहुत बोर होगे, बेतर है जाके खेलो कूदो अच्छा, अब बात कर लेते हैं बड़े बचों की वैल, जो बड़े हो जाते हैं वो बचे तो नहीं रहते ठीक है, चलें बड़े ही कह लेते हैं, बड़ों की जो कि अभी युनिवर्स्टी कॉलिज या हाइ स्कूल में अगर आप जाने अन जाने में इस जैसे कुछ काम नहीं कर रहे हो या कर रहे हो, जिसका प्रोबैबली, ये टन्योर खतम होने के बाद स्टुडेंट लाइफ खतम होने के बाद, रिग्रेक्ट हो सकता है, पश्यमानी हो सकती है तो इन पे दिहान देने का, इनके बारे में सोचने का, यही टाइम है सिर्फ और वो चीजें क्या है, वो ये है, नमबर वन, जस्ट पास दा टाइम ये टाइम बस गुजर जाए किसी ना किसी तरह, ऐसा वो लोग कहते हैं जिनको किसी भी स्टेज पे चैन नहीं होता जब वो सकूल में होते हैं, दुआएं मांग मांग के अपने दिन गुजार रहे होते हैं बेचैनी, इरिटेशन, उलजन, इनके चेहरों से जलक रही होती है जब सुबा यूनिफॉर्म पहन के, इनको सकूल में आना पड़ता है और सकूल आते ही, इसम्बली अटेंड करने पड़ती है और दिल में ये कहते हैं कि कब स्कूल लाइफ खतम होगी, इन सियापों से जान चूटेगी फ्रीडम अजादी मिलेगी, जो के 11, 12 यानि कॉलिज लाइफ में होगी थोड़ी सिनियोरिटी की फिलिंग आएगी, टीचर्स हमें सीरियस लेंगे और ये सब ख्यालात, अच्छा अब कॉलिज में भी आना हो गया कुछ दिन तो इंजवाई किया, लेकिन जो जो वक्त गुजरा, आगे की सोचने लग गए एक दूसरे को कहने लगए कि बता यार, कौन सी उनिवर्स्टी में ड्मिशन लोगे कहां का प्लैन है, और कॉलिज में बैटके सोच रहे होते हैं कि युनिवर्स्टी जाएंगे तो क्या मज़े होंगे फुल फैशन, को एजुकेशन, लेक्सिज लो, ना लो, सब मोजें मगर वहां जाकर भी जब पता चलता है, तो यहां और भी बड़े से आपे हैं बर्डन है, कोर्स है, और भी बहुत कुछ, फिर यही लोग एड़ेंट कहते हैं कि बस डिगरी कंप्लीट हो जैसे तैसे, एक ठीक ठाक जोब करें और सकून की जिन की गुजारें, मगर साहिब जो अल्रेडी लोग जोब कर रहे हैं, उन से जाके पूछो, जोब में पुराने होने के बाद, वो भी यही कहेंगे, कि स्टूडेंट लाइफ के अपने मज़े थे, क्या वक्त था, वर्क लाइफ तो बहुत टाफ होती है, और इसके लावा, उन चालिस पचास साल के बाबों को देखा करो, जो अपने कॉलिज युनिवस्टी लाइफ के दोस्त पंदरा साल बाद, हैपी मेमरीज की तरफ, जैसे आज आप अपने बच्चपन को, चाल्ड हुड को, स्कूल लाइफ को, गोल्डन डेज मानते हो, याद करते हो, स्माइल करते हो, नमबर टू, आई रिग्रेक्ट, डैट आई प्लेड लेस, जो लोग 4 जीपिय ये 99 पर्ष ये 99 पर्षेंट मार्क्स लाने वाला मेहनत करता है, पढ़ाई करता है, उतना इनको भी करना चाहिए, कम खेलना चाहिए, कम मस्ती करनी चाहिए, मगर ये जमाना घुजरने के बाद, जब मस्ती करने की उमर ना रही, फिर ये ही लोग, जो स्पोर्ट में भी थे, पढ़ाई नहीं करते थे लेकिन जो 99% वाला है उसका एक रेक्ट क्या होगा पॉसिबल है बिल्कुल ना हो वार्निंग इसका मतलब यह नहीं है कि खेलना ज्यादा चाहिए पढ़ाई कम करने चाहिए यह वैसे आपको बताया कि यह बी एक रेक्ट है जो बाद में लाइफ की किसी और स्टेज पर जाके होता है जब हम पीछे देखते हैं नमबर तुरी मेकिंग लेस फ्रेंड्स तमाम जिंदगी किसी इंसिट्यूट से किसी युनिवरसिटी से की हुई डिगरी याद नहीं आती किसी को बलके वहां के रिलेशन्स फ्रेंड्स कॉंट्रेक्ट्स और उनके साथ गुजारे हुए लमहात, वक्त, इवेंड्स ये चीज़े याद आती हैं और जो लोग ज़्यादा फ्रेंड्स बनाना पसंद ही करते हैं या डिरते हैं थोड़ सी करेज, हिम्मत कर लो भी एक तो ये काफी अच्छी चीज होती हैं और बाद में कुछ अच्छी म वजा से क्लास में सब के सामने टीचर से कुछ पूछने में, बात करने में हिच किचा जाते हैं और लेक्चर खतम होने के बाद ये सोचते हैं कि टीचर के साथ उसके आफिस में जाके ये चीज़ पूछ लूँगा, ठीक है काम तो इस तरह से भी चल जाएगा, for the time being, मगर चांस अवेल करने में, उस वक्त हिमत करने में, जो ग्रोथ, जो इंप्रूवमेंट, कॉन्फिडेंस उस वक्त भड़ सकता था, उसका चांस तो खो दिया ना आपने, and लेटर ओन फिर वही सोच, काश उस वक्त कर लेता, Number 5, I wish I had been less worried about my grades, oh common problem, marks, grades जरूरी होते हैं, 70, 75, 80% बहुत होते हैं, until, unless, आपका अगर कोई record काईम करने का target नहीं है तो, और record भी, grades ज्यादा लेने में, और इसके साथ जो stress, परिशानी, mental health पर असर, वो bonus में, अगर आप भी, grades के हवाले से, बहुत ज्यादा concern हो जाते हैं, serious हो जाते हैं, जबकि आपका काम चल सकता है, above average grades के साथ भी, तो बाद में आपको ये भी regret हो सकता है, कि काश मैं जरा कम परिशान होता है, इनको लेके, last, important, number 6, काश मैं पढ़ लेता, या पढ़ सकता, मैंने कहीं सुना था, कि अगर आपको education हासल करने की opportunity मिल रही है, then don't take it for granted, ये एक luxury की तरह है, जो हर एक को वेलिबल नहीं होती है, अगर किसी वज़ा से आप higher education परसूर नहीं कर पाए, masters, M.Phil, PhD, तो I think in my opinion, ज़्यादा परिशान होने की जरूत नहीं है, because it's information age, हर चीज़ अब freely सीखी जा सकती है, अगर सीखने का कीड़ा होतो, तो ये थे कुछ common regret, जिनके होने के chances काफी होते हैं, अगर आपने इनको verify करना है, तो उन लोगों से जाके पूछ सकते हैं, जो इस phase से गुज़र चुके हैं, आज के लिए इतनी बाते काफी हैं, मिलते हैं next episode में, अपना ख्याल लखिएगा, thank you so much.